है किट्स है देखो जो अपने पिछली बार जो लास्ट बार अभी पढ़ा था ना हमने कौन सा चार्ट पाई चार्ट if the number of the children in the class is 28 then tell the number of the children अब देखो अभी हमने जो चार्ट बनाया था यह वाला चार्ट था हो इसा इतने सारे बच्चे जो थे यह क्या करना चाहते थे बीगना चाहते थे और इतने वाले जो बच्चे थे यह नहीं बीगना चाहते थे ठीक हो गया अब अगर उस क्लास में 28 बच्चे हो ठीक है तो क जहें तो भीगना चाहेंगे और श Mêmeने लिऑना चाहेंगे और सब्वेटें no सममें इसमें 7 इसमें 7 इसमें 7 इसमें 7 Karma सातियां किच्गना चाहेंगे किसों ए प्रोफ़ी और मिल्क कित्ले बच्षे कॉफी और पी है टीवी सब ने पी है और मिल्क तो आप रोज पीते ही हो सम चिल्डर्न वर आस्क विच आप दीज दे लाइक मोस्टी कॉफी और मिल्क अब देखो कुछ बच्चों से पूछा गया कि आप इन में से क्या क्या चीज़ें पसंद करते हो मिल्क तो बीस बच्चों ने बोला हमें क्या पसंद है मिल्क दस बच्चों ने बोला हमें कॉफी पसंद है और दस बच्चों ने बोला हमें टी पसंद है तो टोटल कितने हो गई है चालिस चालिस हो गई Children who like milk are 1 upon 2 divided by 1 upon 4 of the total children Children who likes coffee are half upon 1 upon 4 of the total children So the liking for tea, coffee or milk in a chapati chart अब हमको एक chapati chart बनाना है ठीक है? चपati chart बना सकते हैं हम? Tea, coffee और milk का ठीक है? Chart बना ही हम पर? सर्कल बनाना पड़ेगा एक? Yes sir Total बच्चे कितने हैं? 40 40 है उसमें से 20 बच्चों को क्या पसंद है? Milk 4 से कलने पढ़े इसके? Yes sir होगे? अब देखो इतने बच्चों को क्या पसंद होगा? Milk Simple है? Milk यह वाले इतने बच्चों को? Tea और इतने बच्चों को? Tea ठीक है? Children who like milk are half अब वो बोलना है, अब आपको इसमें सा अंसर बताना है कि इस table को देखे, या इस figure को देखे, हमको बताना है कि जो milk पीते हैं, वो आदे हैं कि 1 upon 4 हैं? 1 upon 4 कितने हैं वो? 1 upon 4 नो, रॉंग दोखो, ध्यान से देखो Children who like milk दूद कितने लोगों को पसंद है? आदे लोगों को पसंद है कि एक बड़े चार लोगों को पसंद है? आदे तो आदे वाला आएगा answer जो वाला है ठीक है? Yes sir Children who like coffee are half slash 1 upon 4 अब वो बोलने कि coffee half लोगों को पसंद है कि 1 upon 4 लोगों को पसंद है? 1 upon 4 यह हो गया answer? चीक हो गया? Yes sir Clear है? Yes sir सारे समझ में आ रहा है? Yes sir Very good